नमस्कार, Arunachal Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं यरमता सिंह आंगू। आइए बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah ने Shillong में Northeast काउंसिल की बैठक का किया उद्घाटन। दो दिवसीय इस बैठक में Northeast काउंसिल के उपाध्यक्ष और केंद्रीय पूर्वोत्तर विकास मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह, पूर्वोत्तर के आठ राज्यों के राज्यपाल तथा मुख्यमंत्री ले रहे हैं भाग। कृतज्ञ राष्ट्र आज महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को मना रहा है ParakramDiwas के रूप में। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने कोलकाता में आयोजित ParakramDiwas समारोह में नेताजी की स्मृति में जारी किया डाक टिकट। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने कहा है कि असम भारतीय धरोहरों का केंद्र है और इसका सर्वांगीण और तीव्र विकास सरकार के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री ने असम के शिवसागर जिले के जेरेंगा पथार में एक लाख छह हजार भूमि पट्टों और आवंटन प्रमाण पत्रों का वितरण किया और कहा कि असम आत्मनिर्भर भारत का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और यहाँ ग्यारह हजार किलोमीटर सड़कें बनाई गई हैं। उन्होंने ये भी कहा कि असम की चालीस प्रतिशत जनसंख्या केंद्र सरकार की आयुष्मान भारत योजना का लाभ ले रही है। श्री Modi ने कहा कि एनडीए सरकार ने हमेशा से असमिया संस्कृति के संरक्षण को उच्च प्राथमिकता दी है, जिसमें असमिया भाषा के संरक्षण और इसके साहित्य को बढ़ावा देना शामिल है। उन्होंने कोविड की स्थिति से निपटने में राज्य सरकार की भूमिका को सराहा। इस अवसर पर असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहा कि असम और पूर्वोत्तर क्षेत्र का विकास प्रधानमंत्री Modi के प्रयासों के कारण ही संभव हुआ है।
कदम से कदम मिलाकर नई रोशनी दी।
ParakramDiwas पर पूरे एक लाख से ज्यादा मूल निवासी परिवारों को भूमि के स्वामित्व का अधिकार मिलने से आपके जीवन की एक बहुत बड़ी चिंता अब दूर हो गई है। आज के दिन स्वाभिमान, स्वाधीनता और सुरक्षा के तीनों प्रतीकों का भी एक प्रकार से समागम हो रहा है। आज असम की मिट्टी से प्यार करने वाले मूल निवासियों के अपनी जमीन से जुड़ाव को कानूनी संरक्षण दिया गया। ये काम ऐतिहासिक शिवसागर में जेरेंगा पठार की धरती पर हो रहा है। आज असम के मूल निवासियों की भाषा और संस्कृति की संरक्षण के साथ-साथ भूमि से जुड़े उनके अधिकारों को सुरक्षित करने पर भी विशेष जोर दिया जा रहा है।
असम के जो विकास हो रहा है, उत्तर प्रदेश की जो विकास हो रहा है, इसके पीछे आपका आशीर्वाद और सहयोग है। आपने असम और उत्तर पूर्व को हौसला और हिम्मत दिया, साहस दिया, सहयोग दिया, जिसके वजह से आज हमने अपना पहचान देश के अंदर बनाने में सफल हुए।
केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah ने आज Shillong में Northeast काउंसिल की बैठक की अध्यक्षता की। दो दिवसीय इस बैठक में Northeast काउंसिल के उपाध्यक्ष और केंद्रीय पूर्वोत्तर विकास मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह, पूर्वोत्तर के आठ राज्यों के राज्यपाल तथा मुख्यमंत्री और अन्य वरिष्ठ अधिकारी भाग ले रहे हैं। परिषद के आरंभिक सत्र को संबोधित करते हुए श्री शाह ने कहा कि देश का विकास पूर्वोत्तर राज्यों के विकास में निहित है। इस अवसर पर अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल डॉक्टर बी डी मिश्रा ने सुरक्षा संबंधी मामलों में सुधार किए जाने और सीमावर्ती क्षेत्रों के विकास के लिए केंद्रीय सहायता की आवश्यकता पर बल दिया। राज्यपाल ने अपने संबोधन में राज्य में कानून व्यवस्था और लोक कल्याण के मुद्दों को भी उठाया। श्री मिश्रा ने दूर दराज के गांव और अन्य दूसरे पहाड़ी इलाकों में सड़कों का निर्माण करने और अन्य विकास कार्य किए जाने की जरूरत पर बल देते हुए कहा कि पिछले छह वर्षों में केंद्र सरकार द्वारा इस क्षेत्र के लिए मदद दी गई है, लेकिन भारत चीन सीमा पर बुनियादी ढांचे के विकास के लिए अभी बहुत कुछ किए जाने की जरूरत है। राज्यपाल ने पूर्वोत्तर परिषद के अध्यक्ष केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah और केंद्रीय पूर्वोत्तर विकास मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह से अरुणाचल प्रदेश के विकास के लिए निरंतर सहायता जारी रखने की अपील की। कृतज्ञ राष्ट्र आज महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती का पराक्रम दिवस के रूप में मना रहा है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म आज ही के दिन अठारह सौ सत्तानवे में उड़ीसा के कटक में हुआ था। उनकी 125।
जयंती के लिए आज से वर्ष भर के आयोजन शुरू हो रहे हैं। सरकार ने हर वर्ष 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने साल भर चलने वाले कार्यक्रमों के उद्घाटन समारोह की आज कोलकाता में अध्यक्षता की। नेताजी की 125वीं जयंती के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति भी गठित की गई है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने नेताजी की स्मृति में डाक टिकट और विशेष सिक्के जारी किए और उनके पत्रों पर आधारित पुस्तक का भी विमोचन किया। पीएम Modi ने इस खास मौके पर आजाद हिंद फौज के पूर्व सैनिकों का सम्मान किया। अपने संबोधन में प्रधानमंत्री ने कहा कि आज जब भारत नेताजी की प्रेरणा से आगे बढ़ रहा है तो हम सभी का कर्तव्य है कि उनके योगदान को पीढ़ी दर पीढ़ी याद किया जाए।
मैं किसी भी स्थिति में रहा, परिस्थिति में रहा, ये नाम कान में पड़ते ही एक नई ऊर्जा से भर गया। मैं आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस के चरणों में अपना शीश झुकाता हूं, उन्हें नमन करता हूं। आज के ही दिन मां भारती की गोद में उस वीर सपूत ने जन्म लिया था जिसने आजाद भारत के सपने को नई दिशा दी थी। आज के ही दिन गुलामी के अंधेरे में वो चेतना फूटी थी जिसने दुनिया की सबसे बड़ी सत्ता के सामने खड़े होकर कहा था, मैं, मैं तुमसे आजादी मांगूंगा नहीं, आजादी छीन लूंगा।
नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर आज संसद में आयोजित कार्यक्रम में लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद, राजीव शुक्ला सहित कई सदस्यों ने पुष्पांजलि अर्पित की। केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah ने गुवाहाटी में नेताजी सुभाष चंद्र बोस को श्रद्धांजलि देते हुए स्वतंत्रता आंदोलन में उनके योगदान को याद किया। उन्होंने कहा कि नेताजी ने एक स्कॉलर, सोल्जर और राजनेता के रूप में मिसाल कायम की है। राज्य भर में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पराक्रम दिवस के अवसर पर अनेक कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। प्रदेश भाजपा मुख्यालय ईटानगर में आयोजित पराक्रम दिवस कार्यक्रम में पार्टी कार्यकर्ताओं ने नेताजी को पुष्पांजलि अर्पित करते हुए देश की आज़ादी में उनके योगदान को याद किया। इधर ईस्ट सियांग जिले के पासीघाट में पराक्रम दिवस कार्यक्रम में बड़ी संख्या में सभी वर्ग के लोगों ने हिस्सा लिया। इस अवसर पर लोगों ने राष्ट्रीय एकता और समाज में भाईचारे की भावना को मजबूत करने के लिए एकजुट होकर काम करने का संकल्प लिया।
सर हम लोग 125 मतलब बर्थडे सेलिब्रेशन हम लोग कर रहे हैं। तो इस बार हम लोग को ParakramDiwas भी मनाने का बा Modi सरकार से जो आश्वासन मिला वो सुन के हम लोग बंगाली समाज, बंगाली वेलफेयर सोसाइटी हम लोग बहुत खुश है और Modi जी को हम लोग बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहते हैं। आने वाला साल को भी सर हम लोग ऐसे ही जोरदार से मनाने चाहते हैं।
असम और मणिपुर सहित पूर्वोत्तर के कई राज्यों में एनसीसी कैडेट्स द्वारा ParakramDiwas मनाया गया। इस उपलक्ष्य में एनसीसी कैडेट्स ने देश की आज़ादी में नेताजी के योगदान को याद करते हुए राष्ट्रीय एकता और अखंडता की भावना का प्रसार करने का संकल्प लिया। इस अवसर पर आयोजित सांस्कृतिक सांस्कृतिक कार्यक्रम में भी कैडेट्स ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। राज्यपाल डॉक्टर बी डी मिश्रा ने Shillong में दूसरे विश्व युद्ध के लिए मिलिट्री क्रॉस से सम्मानित मेजर रोलिंग नाओ बॉब खातिंग की बेटी मिस सेला एन खातिंग से कल मुलाकात की। राज्यपाल ने कहा कि मेजर खातिंग ने 14 फरवरी 1951 में तवांग में भारत के प्रशासनिक व्यवस्था को प्रभावी तरीके से स्थापित किया। उन्होंने कहा कि अरुणाचल प्रदेश के लोग मेजर खातिंग के योगदान को आज भी याद करते हैं। इस अवसर पर मुख्यमंत्री पेमा खांडू और राज्य की प्रथम महिला नीलम मिश्रा भी मौजूद थी। राज्यपाल ने कल मेघालय के सबसे स्वच्छ जल माउलिंगनोंग का दौरा कर ग्रामीणों से इस गांव को स्वच्छ बनाए रखने और उनके द्वारा चलाई जा रही सामाजिक आर्थिक गतिविधियों की जानकारी ली। राज्यपाल ने पर्यटन और स्थानीय हस्तशिल्प उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए चलाई जा रही उनकी मुहिम की सराहना की। भारतीय जनता पार्टी के अरुणाचल प्रदेश इकाई ने चीन द्वारा अपर सुबनसिरी जिले से लगती भारतीय सीमा में कथित रूप से गांव बसाए जाने के विरोध में आज ईटानगर राजधानी क्षेत्र सहित प्रदेश के कई जिलों में प्रदर्शन किया। प्रदेश भाजपा ने चीन को भारतीय क्षेत्र से वापस जाने और पड़ोसी देशों की संप्रभुता का सम्मान करने को कहा। पार्टी के प्रवक्ता तेची नीचा ने कहा कि सरकार से चीन की विस्तारवादी नीति का करारा जवाब देने का अनुरोध किया है। इधर लोअर दिबांग वैली जिले के रोइंग में जिला भाजपा इकाई ने भी चीन की विस्तारवादी नीति के खिलाफ प्रदर्शन किया।
चाइनीज जो है अरुणाचल को हम लोग को साउदर्न तिब्बत मानता है।
हमारा अरुणाचल का इतिहास, रीति रिवाज हम लोग चाइनीज से मिलता नहीं है और हमारा इतिहास गवाह है। हम लोग अरुणाचलिस, अरुणाचल को भी पार्ट ऑफ चाइना नहीं है, हम लोग integral unit of India, Indian. तो इसीलिए चाइनीज जो है हमेशा क्लेम करता है और थोड़ा थोड़ा बॉर्डर में हमेशा इंट्रोड्यूस करते रहता है, इंट्रोशन करता है। उसके लिए हम लोग आज यहाँ सुबनसिरी डिवीजन में कुछ जगह में ये इंट्रोशन हुआ बोला है, तो उसके लिए हम लोग यहाँ में प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो इसलिए हमारा पार्टी यहाँ डिसाइड किया है कि आज सारा अरुणाचल में, डिस्ट्रिक्ट में, मंडल लेवल में सब चाइनीज के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट चल रहा है।
देश में अब तक तेरह लाख नब्बे हजार पाँच सौ बानवे लोगों को कोविड का टीका लगाया जा चुका है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि पिछले 24 घंटों में तीन लाख सैंतालीस हजार से अधिक लोगों का टीकाकरण किया गया है। देश भर में कोविड से स्वस्थ होने की दर बढ़कर छियानवे दशमलव आठ दो प्रतिशत हो गई है। पिछले 24 घंटों में कोविड से सत्रह हजार से अधिक मरीज स्वस्थ हुए और चौदह हजार दो सौ छप्पन नए मरीज सामने आए। इस दौरान एक सौ बावन लोगों की इस संक्रमण से मौत हुई है। इधर अरुणाचल प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोविड संक्रमण का एक मामला सामने आया है और दो मरीज स्वस्थ हुए हैं। राज्य में कोविड के सक्रिय मामलों की संख्या घटकर सैंतीस रह गई है और रिकवरी रेट बढ़कर निन्यानवे दशमलव चार चार प्रतिशत हो गई है। उधर ईस्ट सियांग जिला मुख्यालय पासीघाट में प्रभारी उपायुक्त टी बोरांग की अध्यक्षता में कोविड वैक्सीनेशन पर गठित जिला टास्क फोर्स की कल बैठक हुई। बैठक में जिला चिकित्सा अधिकारी कालिंग दाई ने बताया कि कोरोना महामारी के दौरान अपनी सेवाएं देने वाले सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को पहले चरण में कोविड का टीका लगाया जाएगा। तिराप जिले की नवनियुक्त जिला परिषद अध्यक्ष चातोंग लोवांग का उनके जन्मस्थान तुतनू गांव में गर्मजोशी से स्वागत किया गया। इस अवसर पर जिले के कई पंचायत सदस्य मौजूद थे। अपने संबोधन में मिस चातोंग लोवांग ने कहा कि जिले के सभी गांव में मूलभूत सुविधाओं का विकास उनकी प्राथमिकता होगी। उन्होंने कहा कि जिले में रोजगार परक योजनाओं पर जोर दिया जाएगा ताकि ज्यादातर बेरोजगार युवाओं को रोजगार के अवसर मिल सके।
ये जितना भी रास्ता है हमारे गांव के लिंक वाला है सब पीएमजीएसवाई रोड के अंदर आते हैं। एंड मैं इसके बारे में एक्चुअली डीएलएमसी के मीटिंग के वहाँ वहाँ भी चर्चा की थी। मैंने कारण पूछी थी। ये आरडब्ल्यू डिपार्टमेंट की है, ये पीएमजीएसवाई के अंदर आते हैं। एंड then मैं अब यही मैक्सिमम गांव के जितना भी सब इसी के ही शिकायत के है पीएमजीएसवाई रोड और ये रास्ता के बहुत तकलीफ होने के कारण ना आना जाना के बहुत कठिनाई हो रहे उनके। तो मैं अब आगे कदम आगे कदम ये मैं यही करूँगी मिनिस्टर एमएलए और ये।
Because this road PMGSY road के बारे में बहुत सीरियस मैटर हो गया हमारे ब्लॉक में, तो मैं इनके चर्चा स्पेशली हमारे लोकल ऑनरेबल्स लोग से भी करूँगी, मैं मिनिस्टर से भी मैं चर्चा करने की कोशिश करूँगी, ऑब्वियसली विद डिपार्टमेंट तो मैं सबसे पहले करूँगी।
Arunachal Samachar के आज के अंक में इतना ही। जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि कोविड नाइन्टीन के दिशा निर्देशों का पालन करें, हमेशा मास्क लगाएं, बार बार हाथ धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को मानें। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ। चलते चलते आपको बता दें, आप Arunachal Samachar हमारे YouTube channel DD News Arunachal पर भी देख सकते हैं। देखते रहिए अरुण प्रभा। नमस्कार।